सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, वीडियो पूरा देख करके जाना। इस वीडियो में आज हम वो जानकारी आपको देने वाले हैं जो ज़्यादातर सब बहनों के काम में आएगी। तो सबसे पहले कुछ मानदेय के विषय में भी बता देते हैं। हाल फिलहाल में जो पैसे अभी लगे हैं उसके बारे में उत्तर प्रदेश के रायबरेली जनपद से जानकारी को दीपिका मिश्रा बहन ने भेजा है और उन्होंने कुछ स्क्रीनशॉट भेजे हैं जो कि उनके वहां जनपद में इनके खाते में ये पैसा आया है। और ये पैसा जैसा कि आप देख रही हैं, बहन ने लिखा भी है कि भैया जी गुड मॉर्निंग, मैं दीपिका मिश्रा रायबरेली यूपी से तीन सौ रुपये सात तारीख को आए हैं। आइए देखते हैं कौन से मद के ये पैसे हैं। तो आप सब यहाँ पर देख पा रहे हैं समग्र शिक्षा एलिमेंट्री एजुकेशन छत्तीस सड़सठ यूपी, यहाँ पर ये डल के वहाँ पर मद में दिया गया है। तो कुल मिलाकर के पैसा ये शिक्षा विभाग से कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है। बीआरसी भी लिखा हुआ है, रायबरेली जनपद का नाम है, डीपीओ भी लिखा गया है। तो ऐसे दिए गए। धनराशि की अगर हम बात करें तो धनराशि में तीन सौ रुपये हैं और ये तीन सौ रुपये आप सबको पता है जो आने थे वो बैनर पोस्टर वगैरह के लिए भी आने थे। कुछ चीज़ें दीवार पर बनानी थी जहां पर जगह नहीं थी और ये मटेरियल वो वाले थे जो शिक्षा विभाग से प्री प्राइमरी से कुछ जुड़े हुए थे और इसीलिए वहां पर बोला गया था जहां पर जगह नहीं है वहां पर जो है पोस्टर खरीद लिए जाएंगे। तो कुल मिलाकर के ये बैनर वैनर के पैसे हो सकते हैं जहां तक मुझे समझ में आ रहा है। आप में से किसी भाई बहन को अगर कुछ जानकारी हो इस बारे में तो कमेंट में या ऑल इंडिया के व्हाट्सएप पर भी अवगत करा सकते हैं। यहाँ पर पर्पस में भी आप देखिएगा ये डल के आया है। आगे ले चलते हैं और आपको जैसा कि मैंने कहा इस वीडियो को बहुत ही अच्छे से देख करके जाना। अभी जो हम जानकारी आपको देने वाले हैं वो आप सबके काम में आएंगी। एक तो ये मैसेज देख लीजिएगा पहले, प्रीति सिंह बहन हैं, मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं और इनका दरअसल सुबह हम प्रदर्शित कर चुके हैं सुबह सात बजे के वीडियो में। बहन आप अपना चेक कर लेना। मधु बहन फतेहपुर से हैं, इनके वहाँ काफ़ी बच्चे पढ़ने आते हैं तो देखिएगा सब बैठे हैं और मैट वगैरह भी सब बिछी हुई है। कुल मिलाकर के बड़े ही अच्छे तरीके से लाइन में बच्चे बैठे हैं। अब हम बात करते हैं अपने मेन खबर की, जो कि आप सब बहनों को पता है आज 9 मार्च है और 9 मार्च से पोषण पखवाड़ा शुरू हो चुका है। आज शपथ भी लेनी थी, शपथ के बारे में हम कल ही चैनल पर दिखा चुके थे। आज हम बात करेंगे पोषण पखवाड़ा आखिर मनाया कैसे जाएगा, क्या-क्या चीज़ें हैं जो आप सबको थोड़ा ध्यान में रखनी है।
और इन चीज़ों को अगर आप ध्यानपूर्वक सुन लेंगे तो बहुत कुछ समझ में आ जाएगा। फिर अगर आप मेहनत कर रही हो पुरस्कार धनराशि पाने के लिए, अच्छा काम करने के एवज में जो मिलता है, हर ब्लॉक से दो आंगनबाड़ी दो सहायिका का चयन किया जाता है, तो आप सबको उसमें भी काफ़ी मदद मिलेगी। तो देखिएगा, गर्भवती महिलाओं के लिए मोटे अनाज, जिसको श्री अन्न के नाम से भी जानते हैं, मिलेट्स के नाम से भी जानते हैं, तो यहाँ पर इन सभी नामों से आप मोटे अनाज को जानते हैं। अब इसमें बड़ी उपयोगिता है, उपभोग कीजिए मोटे अनाज का, यानी खाइए। उपभोग का मतलब होता है खाना पीना, यानी उसका सेवन करना या उसको अपने काम में लाना, उसको उपभोग बोलते हैं। तो यहाँ पर श्री अन्न या मोटे अनाज फाइबर युक्त होते हैं, जो गर्भवती महिलाओं के लिए बेहद फायदेमंद होते हैं। मोटे अनाज श्री अन्न खून की कमी से बचाते हैं और हड्डियों को भी मजबूत करने में सहायक हैं। तो मोटे अनाज को लेकर के भी काफ़ी जागरूकता बहनों इस बार फैलाई जाएगी। अब बात करते हैं यहाँ पर मेन पॉइंट जो रहता है गर्भवती महिलाओं में एनीमिया को लेकर के प्रचार प्रसार और उससे उसको पहचाने कैसे और लक्षण उसके क्या होते हैं, वो सब बातें। तो देखो, चक्कर आता, हाथ पैर में सूजन, कमजोरी, दिल धड़कना, छाले, जीभ पर पड़ जाना, ये सब लक्षण हो जाते हैं। और यहाँ पर जो ब्लड टेस्ट वगैरह इसीलिए जो गर्भवती महिलाओं का समय समय पर भी कराया जाता है कि खून की कमी नहीं होनी चाहिए, अगर कमी है तो एनीमिया है। अब देखो, एनीमिया से छुटकारा, सेहतमंद भविष्य हमारा, इस तरह से एक स्लोगन भी लिखा है और नीचे लिखा भी गया है कि गर्भावस्था में एनीमिया होने का खतरा अधिक होता है। संतुलित आहार के साथ डेली आयरन की लाल गोली के सेवन से बचाव इस चीज़ का संभव है, इसीलिए आयरन की गोलियां दी जाती हैं। ये तो आम बातें हो गई जो आप सबको पता है और जागरूकता के लिए आप सब बताती समझाती भी होंगी। हर हफ्ते मुझे आंगनबाड़ी दीदी आयरन की गोली खिलाती हैं, इस तरह से यहाँ पर एक ये लाइन लिखी गई। 10 से 19 वर्ष की जो, जो होंगे उनको नीली गोली कुछ लिखा गया है। तो यहाँ पर कुल मिलाकर के एज वाइज भी चीज़ें दी गई हैं। जो किशोरी होती हैं 10 साल से 19 साल, उनको जो है आयरन की नीली गोली दी जाती हैं और ये विद्यालयों में भी निःशुल्क वितरण <clears throat> की जाती हैं। आप सब बहनें भी वहां पर वितरण करने काफ़ी बार पहुंची होंगी। पोषण पखवाड़े को लेकर के 9 मार्च से 23 मार्च के बीच, अब देखो यहाँ पर एनीमिया से बचाव कैसे संभव है। तो दैनिक आहार मैंने कहा, दैनिक आहार में क्या होता है कि उसमें आयरन भी हो, विटामिन सी हो, प्रोटीन युक्त खाद्य पदार्थ सब शामिल हों। तो दैनिक आहार अपना अच्छे से संपूर्ण आहार भी जिसको बोल सकते हैं उसको उसका सेवन करें। आयरन की गोली लें, कृमिनाशक जो है दूसरी तिमाही में एक बार एल्बेंडाजोल की गोली का सेवन कर लें और नियमित व्यक्तिगत स्वच्छता भी अपना रखें। ये सब चीज़ें जरूरी हैं। बाकी एएनएम से सलाह ले लें, ये सब चीज़ें यहाँ पर की जाती हैं। तो आगे 9 मार्च से 23 मार्च के बीच फिर और कुछ चीज़ें दर्शाई गई, जैसे एनीमिया से बचाव के दौरान खान पान में शामिल करें आयरन, विटामिन सी, प्रोटीन और प्रोटीन युक्त खाद्य पदार्थ। अब ये मिलेंगे कहाँ से, किन किन चीज़ों में, वो चीज़ें दर्शाई गई। ये जानना और भी जरूरी है क्योंकि लाभार्थी को जब आप समझाएंगे तो बता पाएंगे इसमें ये होता है, उसमें वो होता है। जैसे बात करें हरे एवं पत्तेदार सब्जियों की, जैसे भिंडी हो गई, मटर हो गया, सेम की फलियां हो गई, चौलाई हो गई, पालक हो गई, बथुआ हो गया, मेथी हो गई, सहजन हो गया, सरसों का साग हो गया। तो हरी चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। मोटे अनाजों में दाल हो गई, जैसे मक्का आपका हो गया मोटे अनाज में, बाजरा है, रागी है, ज्वार है, राजमा है और नट्स हैं, चना दाल है, काला चना है, सोयाबीन है, मसूर है। इन सब चीज़ों का सेवन करें। मसूर का मतलब वो फूटी हुई दाल मसूर की नहीं, समूचे मसूर का भी उपयोग किया जाता है। कई लोग जो है समूचे मसूर का जो दाल बना के खाते हैं, कुछ लोग उसको सब्जी टाइप में बनाते हैं। यानी कुल मिलाकर मोटे अनाज का अगर आप सेवन करेंगे तो और मजा आएगा। पीले एवं नारंगी फल और जो है सब्जियां, जैसे पपीता बहुत ही जो है स्वास्थ्यवर्धक है, आँखों के लिए भी और पाचन क्रिया के लिए भी। आम अब तो सीजन धीरे धीरे आएगी, फिर खरबूजा यानी खरबूज हो गया और कद्दू है, गाजर है, ये सब चीज़ें हो गई। अन्य खाद्य पदार्थों में जैसे कि तिल हो गए, बहुत ताकतवर होते हैं, गुड़ हो गया, तिल हो गया, चना हो गया और अलसी कुछ होता है वो भी यहाँ पर दर्शाया गया है। तो यहाँ पर कुल मिलाकर के गुड़ चना इसीलिए बोला जाता है, खून की कमी हो, कमजोरी हो तो गुड़ चना और जो है ये सब चीज़ें फायदेमंद होती हैं। तिल वगैरह भी बहुत फायदेमंद हैं। अब विटामिन सी युक्त आहार कौन से होते हैं, जैसे अंकुरित चना उसमें भी मिल जाएगा, दालों में भी थोड़ा बहुत मिल जाएगा। लेकिन बात की जाए अगर नींबू की, आंवले की, संतरे की, टमाटर की, इनमें और अंगूर भी ज़्यादातर खट्टे देखने को मिलते हैं, और इन सब में भी विटामिन सी पाया जाता है। अमरूद में भी मिल जाएगा और अमरूद तो सेब से भी ज़्यादा बढ़िया होता है। अब आयरन भी भरपूर होता है और भी तमाम चीज़ें जो सेब में भी नहीं मिलेंगी वो अमरूद में मिल जाएंगी। सस्ते का सस्ता रहेगा और अच्छे का अच्छा रहेगा, इसीलिए काफ़ी लोग अमरूद का सेवन सीजन पर खूब करते हैं। पोषण पखवाड़े को लेकर अब फिर देखो आगे और कुछ चीज़ें हैं, जैसे गर्भावस्था के दौरान एनीमिया से बचाव को लेकर ये सब बातें लिखी गई। उसके बाद दैनिक आहार में इन सब चीज़ों को देखो मैंने जो बताया इसको शामिल किया जा सकता है। और परहेज क्या करें जो उन महिलाओं को सेवन ना करने के लिए कहना है, <coughs> तो उसके लिए यहाँ पर बताया गया है परहेज करने के लिए, जैसे चाय नहीं पीनी चाहिए। सबसे नुकसानदायक चीज़ क्या है? चाय। सिर्फ गर्भवती महिलाओं के लिए ही मैं बात नहीं कर रहा, आम इंसान के लिए भी चाय कोई अच्छी चीज़ नहीं है। अगर आप चाय का सेवन बंद कर देंगे तो उससे ज़्यादा अच्छा कुछ नहीं है, लेकिन इंसान को चाय की लत लगी होती है तो वो पीता है और वो बहुत नुकसान करती है। एसिडिटी, जिसको बदहजमी टाइप से, ये सब चीज़ें आपको चाय के ही लक्षण से मिलेंगी। <coughs> अगर चाय को इंसान नहीं पीता है वो ज़्यादा स्वस्थ रहेगा बजाय चाय वाले के। चाय वाले आपको जो ज़्यादा लती मिलेंगे वो दुबले पतले भी अक्सर मिलते हैं कुछ केसेस में।
बाकी लीवर उनका खराब ही रहता। कॉफ़ी है, चाय ना पियो, कॉफ़ी ना पियो, चिप्स है, डिब्बा बंद वाला खाना है, इन सब चीज़ों को अवॉइड करो। कोल्ड ड्रिंक है, बिल्कुल बेकार चीज़ है, इसको भी छोड़ो। पान मसाला, धूम्रपान, शराब, ये सब चीज़ों का सेवन बिल्कुल ना करें। ये ये गर्भवती महिलाओं के लिए चीज़ें हैं और आम इंसान भी इन चीज़ों को फॉलो करे तो और बेटर है, क्योंकि स्वास्थ्य सबसे ज़रूरी है। अब देखो, प्रतिदिन आठ से दस गिलास पानी का सेवन करें, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये हर किसी के लिए है। पानी का सेवन जितना बॉडी में रहेगा, ये मान के चलिए जिसका सर दर्द भारी भारी लगे, माइग्रेशन जैसा, या सर में आपको जो है नज़र आए कि आ, सर दर्द हो रहा, जो है अच्छा फील ना हो, ताजगी ना लगे, भारी भारी लगता रहे, नींद बराबर लगती रहे, तो समझ जाओ पानी बॉडी में कम है। और पानी कम रहेगा तो वो इंसान स्वस्थ भी नहीं रहेगा, यानी मसल्स वाइज भी स्वस्थ नहीं रहेगा, तो कहीं ना कहीं वो दुबले भी देखने को मिलेंगे। और पानी इसलिए भरपूर मात्रा में बॉडी में होना चाहिए, और गर्मियों में खासकर जिसको नहीं मिलेगा पानी या पिएगा नहीं पानी ढंग से, तो फिर वो कहीं ना कहीं सुस्ती सुस्ती उसको महसूस होगी। आप गर्मी आए, प्यास लगी हो, फिर देखो ऐसा लगता है बैटरी जैसी जो है पूरे शरीर की डाउन होने लग गई, कुछ ऐसा लगेगा ताकत ही नहीं, और जैसे ही एक गिलास ठंडा ठंडा पानी अंदर जाएगा और फिर से ताकत ऐसी महसूस होने लगती है। तो वही चीज़ें हैं। और जब ज़्यादा ही बैटरी लो होती है तब इंसान को पता चलता हाँ अब बैटरी लो है। अब सोचो किसी मोबाइल की बैटरी आपकी हंड्रेड परसेंट होगी, नब्बे परसेंट होगी, अस्सी परसेंट होगी, सत्तर परसेंट होगी, पचास परसेंट होगी, तो क्या आप चार्ज करेंगे? नहीं चार्ज करेंगे, आपको ज़रूरत ही चार्ज करने की महसूस नहीं होगी। ऐसे ही शरीर है, अगर साठ परसेंट, पचास परसेंट, चालीस परसेंट तक पानी बॉडी में है तो आपको महसूस नहीं होगा। महसूस कब होगा? जब आप बिल्कुल लो फील करेंगे, जब दस परसेंट पर आकर के बीस परसेंट पर रह जाएगा। यानी क्या समझाने का मतलब है ये कि कम रह जाएगा तो महसूस होगा कि हाँ प्यास लगी है या अब ऐसा हो गया वैसा हो गया। ज़्यादा ही लोग जब वैसे होते हैं फिर वो वैसे ही आलसी टाइप के फिर धीरे धीरे बन जाते हैं। इसीलिए पानी भरपूर पीते रहो और स्वस्थ रहो, मस्त रहो। स्वयं की पहचान को लेकर के सब चीज़ें दी गई कि आंगनबाड़ी बहनें प्रत्येक महीने बच्चे का वजन, लंबाई पोषक ट्रैकर पर फीड करेंगी और उसी पर अपने आप फिर सैम मैम की पहचान हो जाती है। ऑटोमेटिक सब चीज़ें वहाँ पर जो दिख जाती हैं। अब देखो चिकित्सीय जांच और प्रबंधन के लिए यहाँ पर सब दे दिया गया है, बिना चिकित्सीय जटिलता वाले वो सब दर्शा दी गई। तो अब तो बहनों सैम बच्चों मैम बच्चों को छांटना और भी आसान है। बच्चे का जो भी वजन लंबाई होता है वो सब भरी है, उम्र सब भरी है सही सही। अब वो सब जब भरेंगे आप तो बच्चा कौन सी कैटेगरी में जाएगा, नाटापन है, कुपोषित है, सैम है यानी मैम है, किसमें है, ऑटोमेटिक उसकी कैटेगरी बन जाती है। तो अब आप सबको वो भी चिंता करने की जरूरत नहीं। अब देखो यहाँ पर सैम बच्चों के पूर्णतया स्वस्थ और सामान्य हो जाने तक प्रत्येक पंद्रह दिन में आंगनबाड़ी बहनों द्वारा गृहभ्रमण उनके वहां किया जाता है। प्रत्येक छाया विचसंडी सत्र पर एएनएम सीएचओ इनके द्वारा उसका फॉलोअप भी होता है। ये सब बातें बताई जाती हैं। गर्भावस्था के पोषण की छह बातें वो दर्शाई गई कि पूरे दिन में कम से कम पांच प्रकार के खाना खाएं, यानी हर चीज़ें, फल भी हो उसमें, हरी सब्जियां हो, दाल हो, सब चीज़ का यानी आइटम हो, कम से कम तीन बार भरपेट खाना खाएं, ये सब चीज़ें हैं। भोजन के अतिरिक्त हल्का नाश्ता करें, हर महीने वजन भी कराएं और आईएफए व कैल्शियम की गोलियां खाएं। रात में नींद के अलावा दिन में दो घंटे भी आराम करें। बहुत से लोग होते हैं रात में ही केवल सोते, दिन में सोते ही नहीं है। तो दिन में भी अगर दो घंटे दोपहर में कोई इंसान आराम करेगा तो वो फिर दोपहर के बाद जब सोकर चार बजे पाँच बजे जब आराम से यानी उठेगा तो उस टाइम पर भी अच्छा फील करेगा और रात में फिर देर तक अपना सोएगा। अन्यथा जो दिन में जगता रहेगा वो शाम को आठ बजे नौ बजे ऑटोमेटिक शरीर उसका डाउन होने लगता है, फिर बिस्तर ही दिखाई देता। प्रत्येक माह पोषाहार वितरण के दौरान गर्भवती महिलाओं का वजन लेने के लिए वजन का वृद्धि का आकलन भी किया जाता। जैसे ये सबसे ज़रूरी है कौन से महीने में कितना वजन बढ़ना जरूरी है, इससे ज़्यादा बढ़ रहा है तो अच्छी बात नहीं है, कम बढ़ रहा है तो भी अच्छी बात नहीं। जैसे यहाँ पर वजन वृद्धि दर्शाई गई है, चौथा महीना जब हो तो डेढ़ किलो कम से कम बढ़ जाना चाहिए, यानी जब गर्भावस्था हो उसके बाद में जब चौथा महीना हो तब तक डेढ़ किलो बढ़ जाना चाहिए। पाँचवें महीने में फिर डेढ़ किलो, यहाँ से यहाँ एक ही महीने में डेढ़ किलो बढ़ना चाहिए। पाँचवें से जब छठे महीने में पहुँचे तो यहाँ पर फिर दो किलो बढ़ जाना चाहिए पिछले वाले महीने जो है के अकॉर्डिंग वजन। फिर सातवें महीने में जब छठे के बाद पहुँचे तब भी दो किलो और बढ़ जाना चाहिए पिछले वाले के अकॉर्डिंग। फिर आठवें में फिर उसके बाद फिर दो किलो बढ़ जाना चाहिए। और फिर जब नवा महीना आठवें के बाद लगे तो फिर पिछले से केवल डेढ़ किलो ज़्यादा बढ़ना चाहिए। बस इस कैटेगरी वाइज वेट बढ़ना चाहिए। ज़्यादा ऊपर नीचे हो रहा है तो यहाँ पर कुछ ना कुछ जो है अपना सलाह ले लें स्वास्थ्य विभाग से, जैसे एएनएम है और भी सीएचओ है, इन सब लोगों से। अब यहाँ पर पूर्ण अगर काल की बात करें हम तो वहाँ पर 9 से 11 किलो तक टोटल वजन बढ़ने की बातें यहाँ पर कही जाती हैं टोटल 9 महीनों में। अब देखिएगा आगे ले चलते हैं। संगीता तोमर बहन आगरा से हैं, आइए इनके वहाँ से देखते हैं इन्होंने क्या इस यार सॉरी ये जानकारियाँ उन्होंने ही भी यानी भेजी हैं। अब अगला जो पेज है वो देखिए, जन्म के समय कम वजन वाले बच्चे, कम वजन वृद्धि जो है नहीं होने या वजन कम हो जाने पर, और ये सब बातें कुछ ना कुछ दर्शाई गई हैं। साथ ही और भी यहाँ पर सब चीज़ें हैं, गृह भ्रमण परामर्श आप जा कर के आंगनबाड़ी बहनों उन सबको देंगी, कुपोषित और गर्भवती महिलाओं की पहचान करेंगी, पोषाहार का वितरण करेंगी, वजन वृद्धि का मासिक जांच करेंगी जिस हिसाब से मैंने बताया, और यही सब बातें यानी लिखी गई हैं और ये सब यहाँ पर दर्शाए गए हैं चीज़ें। हीमोग्लोबिन 11 या अधिक आयरन की एक गोली रोजाना, हीमोग्लोबिन अगर 11 है या इससे ज़्यादा है तो एक गोली डेली। हीमोग्लोबिन अगर 11 से कम है आयरन की दो गोलियों का तब रोजाना सेवन करना चाहिए। इसीलिए जो है ब्लड टेस्ट बहुत ही ज़रूरी होता है, खून की मात्रा, ताकि पता चलती रहे कितनी है कितनी नहीं है। पता चला 11 तक ऊपर पहुंच गई और आपको पता ही नहीं, चेक ही नहीं कराया और दो दो गोलियां खा रही हैं तो फिर दिक्कत ही भी दिक्कत भी यानी भी हो सकती है। इसलिए ज़रूरी है सलाह वगैरह सब अच्छे से लें और पूरी जानकारी रखें। साथ ही साथ यहाँ पर और भी चीज़ें हैं, ये सब दर्शाई गई हैं चीज़ें। तो कुल मिलाकर के आंगनबाड़ी कार्यकर्ती द्वारा पाक्षिक गृह भ्रमण के दौरान पोषण संबंधी सलाहें भी दी जाती हैं। तो ये सब कुछ ना कुछ चीज़ें दर्शाई गई। ई कवच पर फीडिंग वीडिंग रिपोर्टिंग वगैरह भी इन चीज़ों की की जाती है। अब प्रोटोकॉल के अनुसार छः दवाएँ भी दी जाती हैं, आयरन सिरप, विटामिन ए, ये बच्चों को लेकर के हैं, जब बच्चा जो है हो जाए या उसके बाद की विटामिन ए, मल्टीविटामिन और यहाँ पर कई चीज़ें सब दे दी गई हैं। तो कुल मिलाकर के अब हम यहाँ पर कहना चाहेंगे, जब बच्चे मान लो अति कुपोषित हों या वैसे भर्ती कराने लायक हों तो एनआरसी सेंटर में उनको भर्ती भी कराया जाता है। तो रेफरल सेवाओं के नाम से भी आप इनको जानते हैं। आयरन और कैल्शियम की गोली के सेवन को लेकर के सब बातें कही गई। देखो, चाय, काफ़ी ये सब चीज़ों का सेवन नहीं करना है, खट्टे फल वगैरह हैं, विटामिन सी मिलेगी, इसका सेवन आप कर सकते हैं। अब खट्टे का मतलब ये नहीं है कि आप जो है वहाँ पर सिरका वगैरह पीने लग जाएं, सीधा सोचे कि हम विटामिन सी ले लेंगे। फलों का यानी सेवन करो, जो फल होंगे, सब्जियां होंगी, उनके थ्रू जो चीज़ें मिलेंगी वो ज़्यादा बेटर रहेंगे। अब देखो, यही सब बातें लिखी गई हैं। कैल्शियम को लेकर के एक गोली सुबह और एक गोली दोपहर के भोजन के साथ में सुबह और दोपहर, इस तरह से सब दर्शाया गया। तो वो अपना ब्लड की मात्रा के हिसाब से सब चीज़ें होंगी, तो उनको लेकर के भी ध्यान देना होता है। बाकी यही सब बातें लिखी गई हैं और भी कुछ ना कुछ चीज़ें दर्शाई गई हैं। और सैम बच्चों के पोषण हेतु चार बातें ध्यान में रखनी है, वो दर्शाई गई। एक चम्मच घी या तेल आहार को ऊर्जा देने के लिए वो ज़रूरी है। सप्ताह में दो बार आईएफए सिरप की खुराक, ये किसके लिए है, ये बातें यहाँ पर सैम बच्चों के लिए लिखी गई हैं। तीन, तीन, दिन में तीन बार खाना उनको देना है, दाल रोटी चावल के साथ इन आहारों का समावेश करना। देखो, जो कोई भी इंसान जिसका वेट नहीं बढ़ रहा है, कमज़ोर है, कुपोषित है, तो वो उसको कोशिश करनी चाहिए खाने को लेकर कि वो कई बार में खाना खाए। जैसे एक बार खाया, एक दो रोटी आराम से खाई, फिर थोड़ी देर बाद या जल्दी थोड़ा खाओगे जल्दी पचेगा, सुस्ती भी नहीं लगेगी और आराम से चीज़ें होंगी। तो इसीलिए मेरी सलाह यही है कि थोड़ा-थोड़ा करके कई बार में खाओ और पानी वानी आराम से भरपूर पीते रहो, थोड़ा बहुत एक्सरसाइज धीरे-धीरे थोड़ा बहुत वो भी करते रहो। क्योंकि देखो, खाना खाओगे अगर वो ऊर्जा शरीर की अगर कहीं किसी काम में नहीं आएगी या हाथ पैर नहीं चलेंगे, मसल्स जो है वो उनके जो टिश्यू होते हैं वो टूटेंगे फिर बनेंगे, तभी वहाँ पर ग्रोथ दिखाई देती है। तो इसीलिए सब चीज़ें होती हैं। छोटे बच्चे होते हैं, आपने देखा होगा दादी लोग जो कभी मालिश किया करती थी, तेल लगा करती थी, हाथ पैर घुमाया करती थी, वो कारण ही यही थे कि किसी न किसी तरीके से उनकी मसल सब चलती रहे इस तरह से। और आजकल के कई बच्चे देखते हैं गाँव वाँव में हष्ट ज़्यादा रहते हैं, शहरों में आपने देखा होगा जब छोटे होते हैं तब तक दुबले पतले रहते हैं, बाद में जैसे ही पिज्ज़ा बर्गर खाना स्टार्ट करते हैं तो फिर वो फिर मोटे होते चले जाते हैं। वो, वो फिर जो है उनका एक तरह से समझ लीजिएगा दिक्कत वाली ही चीज़ें वो होती हैं। तो और शरीर जो है वो स्वस्थ वही होता है जो मजबूत हो। तो कुल मिलाकर के आज के इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं।